सातमा अध्याय अश्वत थामा द्वारा द्रौपदी के पुत्रों का मारा जाना और अर्जुन के द्वारा अश्वत थामा का मान मर्दन श्री शौनक जी ने पूछा सूत जी, सरवग्य एवं सरवशक्तिमान व्यास भगवान ने नारद जी का अभिप्राई सुन लिया फिर उनके चले जाने पर उन्होंने क्या किया श्री सूत जी ने कहा ब्रह्मनदी सरस्वती के पश्चिम तटपर शम्या प्रास नाम का एक आश्रम है वहां रिशियों के यग्य चलते ही रहते है वहीं व्यास जी का अपना आश्रम है उसके चारों और बेर का सुन्दर वन है उस आश्रम में बैठ कर उन्होंने आचमन किया और स्वयम अपने मन को समाहित किया उन्होंने भक्त योग के द्वारा अपने मन को पूरुन तया एकाग्र और निरमल करके आदि पुरुष परमात्मा और उनके आश्रे से रहने वाली माया को देखा इसी माया से मोहित होकर यह जीव तीनों गुनों से अतीत होने पर भी अपने को त्रिगुनात्मक मान लेता है और इस माननेता के कारण होने वाले अनर्थों को भोगता है इन अनर्थों की शांति का साक्षात साधन है केवल भगवान का भक्ति योग परंतो संसार के लोग इस बात को नहीं जानते यही समझकर उन्होंने इस परमहंसों की सहिता श्री मद भागवत की रचना की इसके श्रमन मात्र से पुर्शुत्तम भगवान श्री कृष्ण के प्रती परम प्रेममई भक्ति हो जाती है जिससे जीव के शोक, मोह और भय नश्ट हो जाते हैं उन्होंने इस भागवत सहिता का निर्मान और पुनरा वृत्ति करके इसे अपने निवृत्ति परायन पुत्र श्री शुकदेव जी को पढ़ाया श्री शौनक जी ने पूछा श्री शुकदेव जी तो अत्यन्त निवृत्ति परायन है उन्हें किसी भी वस्तु की अपेक्षा नहीं है वे सदा आत्मा में ही रमन करते हैं फिर उन्होंने किस लिए इस विशाल ग्रंत का धेन किया श्री सूत जी ने कहा जो लोग ज्यानी हैं जिनकी अविद्या की गांट खुल गई है और जो सदा आत्मा में ही रमन करने वाले हैं, वे भी भगवान की हेतुरहित भक्त किया करते हैं, क्योंकि भगवान के गुण ही ऐसे मधुर हैं, जो सब को अपनी ओर खीच लेते हैं। शोनक जी, अब मैं राजर्शी परिक्षित के जन्म, कर्म और मोक्ष की तथा पांडवों के स्वरगा रोहन की कथा कहता हूं, क्योंकि इन ही से भगवान श्री कृष्ण की अनेकों कथाओं का उदय होता है। अश्वत थामा ने अपने स्वामी दुर्योधन का प्रियकारिय समझ कर द्रवपदी के सोते हुए पुत्रों के सिर काट कर उसे भेट किये। या घटना दुर्योधन को भी अप्रिय ही लगी, क्योंकि ऐसे नीच कर्म की सभी निंदा करते हैं। उन बालकों की माता द्रवपदी अपने पुत्रों का निधन सुनकर अत्यन्त दुखी हो गई। उसकी आखों में आसू छलचला आये, वह रोने लगी। अर्जुन ने उसे सांत्वना देते हुए कहा, कल्याणी मैं तुम्हारे आसू तब पोछूँगा, जब उस आतताई ब्राह्मना धम का सिर गांडीव धनुष के बाणों से काट कर तुम्हें भेट करूँगा, और पुत्रों की अंतेष्ट क्रिया के बाद तुम उस पर प कवच धारन कर और अपने भयानक गांडीव धनुष को लेकर वे रत पर सवार हुए तथा गुरु पुत्र अश्वत थामा के पीछे दोड़ पड़े। जब उसने देखा के मेरे रत के घोड़े ठक गए हैं और मैं बिलकुल अकेला हूँ तब उसने अपने को बचाने का एक मात्र साधन ब्रह्मास्त्र ही समझा। यद्द्यपी उसे ब्रह्मास्त्र को लोटाने की विधि मालूम न थी, फिर भी प्रान संकट देखकर उसने आ अर्जुन ने देखा कि अब तो मेरे प्राणों पर ही आबनी है तब उन्होंने श्री कृष्ण से प्रार्थना की। अर्जुन ने कहा, श्री कृष्ण तुम सच्चिदा अनंद सुरूप परमात्मा हो, तुम्हारी शक्ति अनंत है, तुम्ही भक्तों को अभय देने वाले हो, जो संसार की धदक्ती हुई आग में जल रहे हैं, उन जीमों को उससे उबारने वाले एक मात्र तुम्ही हो, चित शक्ति से बहिरंग एवं त्रिगुण मई माया को दूर भगा कर अपने अध्वितिय स्वरूप में इस्थित हो, वही तुम अपने प्रभाव से माया मोहित जीवों के लिए धर्मादी रूप कल्यान का विधान करते हो, तुम्हारा यह अवतार प्रित्वी का भार हर करने के लिए और तुम्हारे अनन्य प्रेमी भक्त जनों के निरंतर स्मरण ध्यान करने के लिए है, स्वयम प्रकाश स्वरूप श्री कृष्ण यह भयंकर तेज सब और से मेरी और आ रहा है, यह क्या है, कहां से, क्यों आ रहा है, इसका मुझे बिलकुल पता नहीं है, उसने इसका प्रयोग तो कर दिया है, परंतु वह इस अस्त्र को लोटाना नहीं चानता, किसी भी दूसरे अस्त्र में इसको दबा देने की शक्ति नहीं है, तुम शस्त्रास्त्र विद्या को भली भांती जानते ही हो, ब्रह्मास्त्र के तेज से ही इस ब्रह्मास्त्र की प परिक्रमा करके ब्रह्मास्त्र के निवारण के लिए ब्रह्मास्त्र का ही संधान किया। बाणों से वेश्टित उन दोनों ब्रह्मास्त्रों के तेज प्रलयकालीन सूर्य एवं अगनी के समान आपस में टकरा कर सारे आकाश और दिशाओं में फैल गए और बढ़ने लगे। भगवान के अनुमत से अर्जुन ने उन दोनों को ही लोटा लिया। अर्जुन की आखें क्रोध से लाल लाल हो रही थी। उन्होंने जपट कर उस क्रूर अश्वत्थामा को पकड़ लिया और जैसे कोई रस्षी से पशु को बांध ले वैसे ही बांध लिया। अश्वत्थामा को बल पूर्वक बांध कर अर्जुन ने जब शिविर की ओर ले जाना चाहा, तब उनसे कमल नयन भगवान श्री कृष्ण ने कुपित होकर कहा, अर्जुन इस ब्राह्मना धम को छोड़ना ठीक नहीं है, इसको तो मार ही डालो। इसने रात में सोय हुए निरपराध बालकों की हत्या की है। को लेकर यदिवह जीता है, तो और भी पाप करता है, और उन पापों के कारण नरक गामी होता है। फिर मेरे सामने ही तुमने द्रवपदी से प्रतिज्या की थी, कि मानवती जिसने तुम्हारे पुत्रों का वद किया है, उसका सिर में उतार लाऊंगा। इस पापी कुलांगार आतताई ने तुम्हारे पुत्रों का वद किया है, और अपने स्वामी दुर्योधन को भी दुख पहुंचाया है। इसलिए अरजुन इसे मार ही डालो। भगवान श्री कृष्ण ने अरजुन के धर्म की परिक्षा लेने के लिए इस प्रकार प्रेरणा की। परन्तु अरजुन का हरदय महान था। यद्यपी अश्वत थामा ने उनके पुत्रों की हत्या की थी, फिर भी अरजुन के मन मे गुरु पुत्र को मारने की इच्छा नहीं हुई। इसके बाद अपने मित्र और सारत ही श्री कृष्ण के साथ वे अपने युद्ध शिविर में पहुँचे। वहाँ अपने मृत पुत्रों के लिए शोक करती हुई द्रौपदी को उसे सौप दिया। द्रौपदी ने देखा कि अश्वत्थामा पशु की तरह बांध कर लाया गया है। निंदित कर्म करने के कारण उसका मुख नीचे की और जुका हुआ है। अपना अनिष्ट करने वाले गुरु पुत्र अश्वत्थामा को इस प्रकार अपमानित देखकर द्रौपदी का कोमल हिर्दे कृ क्रिपा से भर आया और उसने अश्वत्थामा को नमस्कार किया। गुरु पुत्र का इस प्रकार बांध कर लाया जाना सती द्रौपदी को सहन नहीं हुआ। उसने कहा छोड़ दो इनहें, छोड़ दो। ये ब्राह्मन हैं, हम लोगों के अतनत पूजनी हैं। जिनकी क्रि आपके आचार्य द्रोण ही पुत्र के रूप में आपके सामने खड़े हैं। उनकी अरधांगिनी क्रिपी अपने वीर पुत्र की ममता से ही अपने पति का अनुगमन नहीं कर सकी। वे अभी जीवित हैं। महा भाग्यवान आर्य पुत्र आप तो बड़े धर्मग्य जिस गुरुवंश की नित्य पूजा और वंदना करनी चाहिए उसी को विथा पहुँचाना आपके योग्यकारिय नहीं है। जैसे अपने बच्चों के मर जाने से मैं दुखी होकर रो रही हूँ और मेरी आखों से बार बार आसू निकल रहे हैं। वैसे ही इनकी माता पत गौतमी न रोएं। जो च्रिंखल राजा अपने कुकृत्यों से ब्राह्मन कुल को कुपित कर देते हैं। वह कुपित ब्राह्मन कुल उन राजाओं को सह परिवार शोकागनी में डालकर शिग्रही भस्म कर देता है। सूत जी ने कहा शौनकादिर शियो द्रौपदी की भात धर्म और न्याय के अनुकूल थी। उसमें कपट नहीं था, करुणा और समता थी। अतएव, राजा युधिष्ठिर ने रानी के इन हित भरे श्रेष्ट वचनों का अभिनंदन किया। साथ ही नकुल, सहदेव, सात्यकी, अर्जुन, स्वयम भगवान श्रेक्रिष् उस समय क्रोधित होकर भीम सेन ने कहा, जिसने सोते हुए बच्चों को ना अपने लिए और ना अपने स्वामी के लिए बलकि व्यर्थ ही मार डाला, उसका तो वद ही उत्तम है। भगवान श्रेक्रिष्ण ने द्रवपदी और भीम सेन की बात सुनकर और अर्जुन की और देख कर कुछ हंसते हुए से कहा, भगवान श्रेक्रिष्ण बोले, पतित ब्राम्मन का भी वद नहीं करना चाहिए और आतताई को मार ही डालना चाहिए, शास्त्रों में मैंने ही ये दोनों बातें कहीं हैं, इसलिए मेरी दोनों आज्याओं का पालन करो, तुमने भी भीमसेन, द्रौपदी और मुझे जो प्रिय हो वह भी करो। सूत जी कहते हैं, अर्जुन भगवान के हिर्दे की बात तुरंत ताड़ गए, और उन्होंने अपनी तलवार से अश्वत थामा के सिर की मनी उसके बालों के साथ उतार ली। शिविर से निकाल दिया। मूण देना, धन छीन लेना और स्थान से बाहर निकाल देना यही ब्रामणा धमों का वध है। उनके लिए इससे भिन शारीरिक वध का विधान नहीं है। पुत्रों की मृत्यु से द्रौपदी और पांडव सभी शोकातुर हो रहे थे। अब उन्होंने अपने मरे हुए भाई बंधूओं की दाहादी अंतेष्ट क्रिया की।